हेलो दोस्तों, Filmy Flix में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Harry Potter सीरीज़ की फर्स्ट मूवी की। Harry Potter फिल्म की सारी सीरीज़ J.K. रॉलिंग के नॉवेल्स पर बेस्ड है और आज मैं इस सीरीज़ की फर्स्ट इंस्टॉलमेंट को एक्सप्लेन करूंगी, जो है Harry Potter and the Sorcerer's Stone. तो चलिए शुरू करते हैं इस मूवी की एक्सप्लेनेशन को। तो दोस्तों, मूवी के स्टार्टिंग सीन में हम देखते हैं कि देर रात को hogwarts स्कूल के प्रोफेसर्स albus डम्बलडोर, मिनर्वा मैकगोनागल और hogwarts के ग्राउंड कीपर रूबियस हैग्रिड एक साल के अनाथ Harry Potter को उसके इकलौते रिश्तेदार डर्सलीज के पास छोड़ देते हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होकर 10 साल बाद का आता है, जहां harry अपने aunty Petunia Dursley, uncle Vernon Dursley और अपने कज़िन डडली डर्सली के साथ एक बहुत ही मुश्किल ज़िंदगी जी रहा है। harry के अंकल आंटी उसे बहुत परेशान करते हैं। एक फैमिली ट्रिप के दौरान हम देखते हैं कि harry ज़ू में एक सांप से बात करता है और वो एक्सीडेंटली अपने कज़िन डडली को स्नेक टैंक में गिरा देता है। दोस्तों, इस सीन में हमें पता चलता है कि harry के पास कुछ जादुई शक्तियां हैं। इस इंसिडेंट के बाद harry के नाम से ढेर सारे खत आने लगते हैं जो कि आउल्स लेकर आते हैं। खतों से परेशान होकर डर्सलीज harry को लेकर एक आइलैंड पर चले जाते हैं, जहां पर हैग्रिड आता है और harry को बताता है कि harry एक जादूगर है और वो hogwarts स्कूल में चुना जा चुका है। अगले सीन में हम देखते हैं कि हैग्रिड harry को छूमंतर गली ले जाता है, जहां से harry अपने स्कूल का सामान ले सके। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि हैग्रिड harry को जादुई छड़ी लेने के लिए ओलिवेंडर्स की दुकान में भेजता है और harry के लिए बर्थडे प्रेजेंट खरीदने जाता है। यहाँ harry ओलिवेंडर्स की दुकान में जाता है, जहाँ मिस्टर ओलिवेंडर्स harry को बताते हैं कि जिस छड़ी ने harry को चुना है उसकी जोड़ीदार ने harry के माथे पे वो निशान दिया है। और फिर हम देखते हैं कि हैग्रिड harry को एक पेट आउल हेडविग गिफ्ट करता है। harry हैग्रिड से अपने माँ बाप के कातिल के बारे में पूछता है, जिस पर हैग्रिड उसे बताते हैं कि जेम्स और लिली potter को लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट ने मारा था और वो harry को भी मारना चाहता था, लेकिन वो उसे मार नहीं पाया। एक harry ही था जो आज तक उसके श्राप से बच पाया है और इसलिए वो जादुई दुनिया में इतना मशहूर है। अगले सीन में हम देखते हैं कि harry hogwarts जाने के लिए किंग्स क्रॉस स्टेशन आता है। ट्रेन तक पहुंचने के लिए harry को प्लेटफॉर्म नंबर पौने दस तक पहुंचना होता है, जिसमें रॉन की मॉम उसकी हेल्प करती हैं और वहीं उसे पता चलता है कि रॉन भी पहली बार hogwarts जा रहा है। ट्रेन में रॉन harry से दोबारा मिलता है, जहां पर उनकी दोस्ती हो जाती है। ट्रेन में harry और रॉन की मुलाकात hermione granger से भी होती है, जो एक बहुत ही इंटेलिजेंट जादूगरनी होती है, जिसके माँ बाप मगलू होते हैं। स्कूल पहुंचने पर harry की मुलाकात एक और स्टूडेंट draco malfoy से होती है, जो बहुत ही अमीर जादुई परिवार से होता है। draco रॉन को नीचा दिखाते हुए harry से दोस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन harry उसकी दोस्ती को ठुकरा देता है। स्कूल पहुंचने के बाद सारे स्टूडेंट्स ग्रेट हॉल में जमा होते हैं, जहां फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स की sorting ceremony होती है। sorting ceremony में सारे स्टूडेंट्स को चार हाउसेस में चुना जाता है, वो है गरुड़ द्वार, मेहनतकश, चील घाट और नाग शक्ति। कौन सा स्टूडेंट कौन से हाउस में जाएगा, इसका फैसला बोलती टोपी करती है।
हम देखते हैं कि hermione और रॉन गरुड़ द्वार में जाते हैं और draco नाग शक्ति में जाता है, लेकिन जब harry की बारी आती है तब बोलती टोपी harry को नाग शक्ति में डालना चाहती है, लेकिन harry के मना करने पर बोलती टोपी उसे गरुड़ द्वार में चुन लेती है। आगे हम देखते हैं कि harry hogwarts में जादुई मंत्र सीखना शुरू करता है और उसे अपने पास्ट और पेरेंट्स के बारे में पता चलता है। उड़ने की पहली क्लास में जब नेविल बुरी तरह से घायल हो जाता है, तब draco नेविल का रिमेम्ब्राल उठाकर उसका मजाक उड़ाता है और harry को झाड़ू पर उड़ने के लिए चैलेंज करता है। अगर आप harry potter का हिंदी वर्जन देखोगे तो वहाँ पर रिमेम्ब्राल को भूल न जाना बताया गया है। रिमेम्ब्राल एक ट्रांसपेरेंट बॉल है जिसके अंदर लाल धुआं आता है अगर आप कुछ भूल जाते हो। draco नेविल का रिमेम्ब्राल हवा में फेंक देता है और harry अपने झाड़ू पर उड़ते हुए उसे कैच कर लेता है। ये इंसिडेंट देखने के बाद प्रोफेसर मैकगोनागल harry को क्विडिच टीम में खोजी चुन लेती हैं। हालांकि फर्स्ट ईयर्स को टीम में नहीं लिया जाता, लेकिन प्रोफेसर मैकगोनागल harry की फ्लाइंग स्किल्स देखकर इतनी इंप्रेस होती है कि वो उसे खोजी अपॉइंट कर देती हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि जब harry, रॉन और hermione अपने डॉर्मेट्री में लौट रहे होते हैं तब सीढ़ियाँ बदलती हैं और वो तीनों तीसरी मंजिल पर पहुंच जाते हैं जहां जाना मना होता है। वहां पर उन्हें एक तीन मुंह वाला कुत्ता फ्लफ़ी दिखता है जो एक चोर दरवाजे की रक्षा कर रहा होता है। जैसे ही वो लोग फ्लफ़ी को देखते हैं वो तीनों डर कर वहां से भाग जाते हैं और अपनी डॉर्मेट्री में लौट जाते हैं। अगले दिन चार्म्स क्लास में रॉन एक मंत्र ठीक से नहीं बोल पाता और hermione उसे सिखाने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से रॉन एम्बैरेस्ड फील करता है और hermione की इंसल्ट करता है। hermione अपसेट हो जाती है और वो अपने आप को बाथरूम में लॉक कर लेती है। उसी रात एक ट्रोल स्कूल में घुस आता है और वो hermione पर हमला करता है, लेकिन harry और रॉन hermione को बचा लेते हैं और इस इंसिडेंट के बाद वो तीनों बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि harry का पहला क्विडिच मैच है और harry काफ़ी नर्वस है। harry क्विडिच पिच पे जाता है और मैच स्टार्ट होता है। मैच काफ़ी अच्छा चल रहा था, लेकिन मैच के बीच में कोई harry के झाड़ू पर जादू कर देता है, जिसकी वजह से वो अपने झाड़ू से गिरने लगता है। hermione प्रोफेसर स्नेप की तरफ देखती है जो लगातार मंत्र पढ़ रहे होते हैं और वो उनके पास जाती है और उनके केप में आग लगा देती है और उनका ध्यान harry से हट जाता है। harry दोबारा अपने झाड़ू पर बैठता है और वो सुनहरी गेंद पकड़ लेता है, जिसकी वजह से गरुड़ द्वार मैच जीत जाता है। harry, रॉन और hermione मैच के दौरान हुए इंसिडेंट के बारे में हैग्रिड को बताते हैं और कहते हैं कि फ्लफ़ी जिस चीज़ की रक्षा कर रहा है स्नेप उसे चुराना चाहता है। हैग्रिड इनका विश्वास नहीं करता है और वो उन तीनों से कहता है कि वो कुत्ता जिस भी चीज़ की रक्षा कर रहा है वो प्रोफेसर डम्बलडोर और निकोलस फ्लेमेल के बीच की बात है। ये बात जानने के बाद हैरी, रॉन और hermione निकोलस फ्लेमेल के बारे में पता लगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन काफ़ी ढूंढने के बाद भी उन्हें निकोलस फ्लेमेल के बारे में कुछ पता नहीं चलता। क्रिसमस की छुट्टियों के लिए hermione अपने घर चली जाती है और वो रॉन और हैरी से निकोलस फ्लेमेल के बारे में लाइब्रेरी के रेस्ट्रिक्टेड सेक्शन में ढूंढने को कहती है। क्रिसमस की सुबह हैरी को क्रिसमस गिफ्ट के तौर पर उसके डैड का इनविजिबिलिटी क्लोक यानी अदृश्य चोगा मिलता है और उसके साथ एक नोट भी होता है जिस पर लिखा होता है कि तुम्हारे पिता ने मरने से पहले मुझे ये दिया था, इसे तुम्हें देने का वक्त आ गया है, ध्यान से इस्तेमाल करना। हैरी जैसे ही इनविजिबिलिटी क्लोक पहनता है उसकी बॉडी इनविजिबल हो जाती है, यानी कि कोई उसे देख नहीं पाता है। हैरी रात में अदृश्य चोगा पहनकर निकोलस फ्लेमेल के बारे में जानने के लिए लाइब्रेरी के रेस्ट्रिक्टेड सेक्शन में जाता है, मगर वहाँ भी हैरी को कुछ पता नहीं चलता। लाइब्रेरी में ढूंढते वक्त hogwarts के पहरेदार मिस्टर फिल्च वहाँ आ जाते हैं, लेकिन क्योंकि हैरी ने अदृश्य चोगा पहना हुआ होता है इसलिए वो उसे देख नहीं पाते हैं। लाइब्रेरी से लौटते वक्त हैरी को प्रोफेसर स्नेप और प्रोफेसर क्विरल दिखाई देते हैं। प्रोफेसर स्नेप क्विरल को धमकाते हुए पूछते हैं कि वो किसके साथ है। हैरी उनसे बचने के लिए पास के एक रूम में जाता है जहां उसे एक आईना दिखाई देता है। हैरी जब उस आईने के पास जाता है तब वो आईने में अपने आप को अपने पेरेंट्स के साथ देखता है। हैरी अपने पेरेंट्स को देखकर काफ़ी इमोशनल हो जाता है और दौड़कर रॉन के पास जाता है उससे उस आईने के बारे में बताने के लिए जिसमें उसे उसके माता-पिता दिखाई दे रहे हैं। जब रॉन उस शीशे में देखता है तब वो अपने आप को हेड बॉय और क्विडिच कैप्टन के रूप में देखता है और उसके हाथ में क्विडिच कप भी होता है। इसके बाद अगली रात हैरी फिर उस आईने के पास जाता है क्योंकि उसे उसमें उसके पेरेंट्स दिखाई देते हैं। हैरी उसमें अपने पेरेंट्स को देख रहा होता है तभी वहाँ डम्बलडोर आते हैं और हैरी को बताते हैं कि ये एक मामूली आईना नहीं है, ये शाहीबाग का आईना है। ये आईना सिर्फ वही चीज़ें दिखाता है जिसकी हम दिलो जान से ख्वाहिश रखते हैं और इसलिए हैरी को आईने में उसके पेरेंट्स दिखते हैं क्योंकि हैरी को कभी उनका साथ नहीं मिला। डम्बलडोर हैरी को ये भी बताते हैं कि इस आईने ने कई ज़िंदगियां बर्बाद की है और इसलिए इसे यहाँ से हटा दिया जाएगा और वो इसे ढूंढने की कोशिश ना करे। आगे हम देखते हैं कि क्रिसमस की छुट्टियां ख़त्म होती हैं और hermione hogwarts वापस आती है। hermione हैरी और रॉन को बताती है कि कुछ हफ्ते पहले उसने एक किताब पढ़ी थी जिसमें निकोलस फ्लेमेल का जिक्र है। hermione उन दोनों को बताती है कि निकोलस फ्लेमेल एक ऐसा आदमी है जो पारस पत्थर बना सकता है।
पारस पत्थर किसी भी धातु को सोने में बदल सकता है और किसी भी इंसान को अमर बना सकता है और फिलहाल ऐसा पत्थर एक ही है जो निकोलस फ्लैमेल के पास है। hermione harry और रॉन को कहती है कि फ्लफी तीसरी मंजिल पर उसी पत्थर की रक्षा कर रहा होगा और फिर हम देखते हैं कि देर रात को harry, रॉन और hermione हैग्रिड के पास जाते हैं और उसे कहते हैं कि स्नेप पारस पत्थर चुराना चाहता है, लेकिन हैग्रिड उनका विश्वास नहीं करता है। harry, रॉन और hermione से बातें करते करते हैग्रिड एक बड़ा सा अंडा टेबल पर रखता है। रॉन हैग्रिड से पूछता है कि ये अंडा उसे कहाँ से मिला, जिस पर हैग्रिड कहता है कि ये अंडा उसने किसी से जीता है। और इतने में हम देखते हैं कि अंडे में से एक ड्रैगन बाहर आता है और हैग्रिड उसे नॉर्बर्ट नाम देता है। आगे हम देखते हैं कि draco harry, रॉन और hermione को हैग्रिड के साथ देख लेता है और प्रोफेसर मैकगोनागल के पास जाकर तीनों की कंप्लेंट करता है। क्योंकि रात को स्कूल में घूमना मना है, प्रोफेसर मैकगोनागल चारों को सज़ा देती हैं। आगे हम देखते हैं कि मिस्टर फिल्च उन चारों को हैग्रिड के पास लाते हैं और कहते हैं कि उन्हें हैग्रिड के साथ अंधेरे जंगल में जाना होगा और यही उनकी सज़ा होगी। हैग्रिड इमोशनल होकर बताता है कि नॉर्बर्ट को डम्बलडोर ने रोमानिया भेज दिया है ताकि वो अपने जैसों के साथ रह सके। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि हैग्रिड, harry, रॉन, hermione और draco जंगल के अंदर जाते हैं और उन्हें एक पेड़ के पास यूनिकॉर्न का खून दिखाई देता है। हैग्रिड उन चारों से कहता है कि उन्हें उसी ज़ख्मी यूनिकॉर्न को ढूंढना है जिसका खून उन्हें मिला है। हैग्रिड रॉन और hermione के साथ यूनिकॉर्न को ढूंढता है और harry और draco को दूसरी तरफ ढूंढने को कहता है। आगे हम देखते हैं कि ढूंढते ढूंढते harry और draco का सामना वोल्डेमॉर्ट से होता है जो एक यूनिकॉर्न का खून पी रहा था। draco वोल्डेमॉर्ट को देखते ही वहां से डर के भाग जाता है और वोल्डेमॉर्ट harry पर हमला करने की कोशिश करता है। तभी एक सेंट्योर फिरेंस आता है और वो वोल्डेमॉर्ट को भगा देता है। फिरेंस harry को बताता है कि यूनिकॉर्न का खून पीने से ज़िंदगी तो मिलती है मगर आधी ज़िंदगी। फिरेंस harry को बताते हैं कि वोल्डेमॉर्ट ने उस यूनिकॉर्न को मारा था और उसी का खून पी रहा था ताकि उसे ज़िंदगी मिल सके। यहाँ harry को समझ आता है कि वोल्डेमॉर्ट पारस पत्थर इसलिए चाहता है ताकि उसे पूरी ज़िंदगी मिले और वो अमर हो जाए। यूनिकॉर्न का खून पीने से तो उसे सिर्फ आधी ज़िंदगी मिलेगी। harry इस पूरे इंसिडेंट के बारे में रॉन और hermione को बताता है और कहता है कि प्रोफेसर स्नेप इस पत्थर को अपने लिए नहीं बल्कि वोल्डेमॉर्ट के लिए चुराना चाहते हैं ताकि वो अपने इंसानी रूप में वापस आ पाए और अमर हो जाए। हैग्रिड बातों बातों में harry, रॉन और hermione को बताता है कि अगर फ्लफ़ी के सामने अच्छा म्यूज़िक बजाया जाए तो वो सो जाता है। ये सुनने के बाद harry, रॉन और hermione डिसाइड करते हैं कि वो रात को पारस पत्थर ढूंढने जाएंगे इससे पहले कि स्नेप उस पत्थर को ढूंढ ले। रात को वो तीनों तीसरी मंजिल आते हैं और देखते हैं कि फ्लफ़ी पहले से सोया है।
आगे हम देखते हैं कि harry, रॉन और hermione को ढेर सारे टास्क फेस करने पड़ते हैं पारस पत्थर तक पहुंचने के लिए, जैसे कि उन तीनों को पहले शैतानी फंदे का सामना करना पड़ता है, जिसमें hermione की मदद से वो फंदे से आज़ाद हो जाते हैं। फिर वो एक रूम में पहुंचते हैं जहां पर एक और दरवाज़ा होता है जो लॉक था और उसकी चाबी हवा में उड़ रही होती है दूसरी चाबियों के साथ। harry झाड़ू की मदद से हवा में उड़ता है और चाबी पकड़ लेता है और वो लोग दरवाज़ा पार कर लेते हैं। इसके बाद उन्हें एक जायंट चेस गेम खेलना पड़ता है जिसमें रॉन बुरी तरह से घायल हो जाता है। रॉन के घायल होने के बाद harry hermione से रॉन का ख्याल रखने को कहता है और आगे वो अकेले जाता है। आगे जाने पर harry को पता चलता है कि पारस पत्थर चुराने की कोशिश करने वाले प्रोफेसर स्नेप नहीं थे, बल्कि उसके गुप्त कलाओं से रक्षा के टीचर प्रोफेसर क्विरल थे। harry को पता चलता है कि क्विडिच मैच के दौरान क्विरल उसे मारना चाहते थे और प्रोफेसर स्नेप उसे बचाने की कोशिश कर रहे थे। प्रोफेसर क्विरल अपना टर्बन निकालते हैं और हमें एक कमज़ोर वोल्डेमॉर्ट दिखाई देता है उनके सिर के पीछे वाले हिस्से में, और वहाँ हम देखते हैं कि harry के पॉकेट में अपने आप पारस पत्थर आ जाता है। वोल्डेमॉर्ट harry से पत्थर मांगने की कोशिश करता है ये कहकर कि वो उसके पेरेंट्स को वापस ले आएगा, लेकिन harry उसे पत्थर देने से इनकार कर देता है। क्विरल harry को मारने की कोशिश करता है, लेकिन जैसे ही harry अपने बचाव में क्विरल को छूता है, क्विरल का शरीर जल जाता है और सिर्फ उसके एशेस बचते हैं। और नेक्स्ट हम देखते हैं कि वोल्डेमॉर्ट की आत्मा एशेस से निकलती है और harry को छू कर निकल जाती है और harry बेहोश हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि harry हॉस्पिटल विंग में है और डम्बलडोर उसे मिलने आए हैं। डम्बलडोर उसे बताते हैं कि पारस पत्थर अब नष्ट कर दिया गया है और रॉन और hermione सुरक्षित हैं। harry डम्बलडोर से सवाल करता है कि वो पत्थर उसके पास कैसे आया, जिस पर डम्बलडोर उसे बताते हैं कि जो उस पत्थर को ढूंढना चाहता था, इस्तेमाल करना नहीं, सिर्फ वही उस पत्थर को हासिल कर सकता था। यही वजह है कि वो पत्थर harry को मिला, क्योंकि harry उसे सिर्फ ढूंढना चाहता था। डम्बलडोर harry को ये भी बताते हैं कि प्रोफेसर क्विरल harry को क्यों नहीं मार पाए। असल में जब harry की माँ ने harry को बचाने के लिए अपनी जान दी, तब उनकी सैक्रिफाइस की वजह से harry को वोल्डेमॉर्ट के अगेंस्ट एक प्रोटेक्शन मिल गई। इसी वजह से प्रोफेसर क्विरल harry का स्पर्श बर्दाश्त नहीं कर पाए। इस मूवी के एंडिंग सीन में हम देखते हैं कि सारे स्टूडेंट्स ग्रेट हॉल में हैं और डम्बलडोर harry, रॉन और hermione को हाउस पॉइंट्स रिवॉर्ड करते हैं, जिससे नाग शक्ति और गरुड़ द्वार में टाई हो जाता है और दोनों फर्स्ट प्लेस पे होते हैं। फिर डम्बलडोर नेविल को 10 पॉइंट्स देते हैं और गरुड़ द्वार हाउस कप जीत जाते हैं। अंत में सारे स्टूडेंट्स समर हॉलीडेज़ के लिए अपने घर जाते हैं। जाने से पहले harry हैग्रिड से मिलता है और हैग्रिड harry को उसके पेरेंट्स के फ़ोटोज़ गिफ्ट करता है और फिर harry ट्रेन में चढ़ता है और हम देखते हैं कि मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है।
Thank you guys इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इस चैनल के नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।